अस्सलामुअलैकुम। आज हमारा टॉपिक जो है वो रहेगा Jammu and Kashmir Government Employees Conduct Rules 1971, जिसे हम शॉर्ट में Conduct Rules के नाम से जानते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। रूल वन Conduct Rules का हमें Applicability दिखाता है, यानी ये रूल्स किस गवर्नमेंट एम्प्लॉय पे एप्लीकेबल है। तो ये रूल्स उन सारे गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ पे एप्लीकेबल है जो कि अपॉइंट हुए हैं किसी भी सिविल सर्विस या पोस्ट पे, कहाँ की, हमारी J&K की, यानी हमारी यूटी की। लेकिन अभी जो रूल्स में हम यूटी वगैरह नहीं पढ़ते, स्टेट ही पढ़ते हैं, तो हम ये कहेंगे कि ये रूल्स जो है ये उन सारे एम्प्लॉयज़ पे अप्लाई होता है जो कि हमारी जम्मू एंड कश्मीर की स्टेट की किसी भी सिविल पोस्ट पे या सिविल सर्विस पे सर्व कर रहे हो। ठीक है, तो for the sake of rules हम स्टेट पढ़ेंगे, अदरवाइज इट्स यूटी नाउ। यानी किसी भी पोस्ट पे या किसी भी सर्विस पे J&K की अगर एक एम्प्लॉय सर्व कर रहा है उस पे ये रूल्स अप्लाई होते हैं। ठीक, लेकिन अब अगर कोई मेंबर यहाँ ऑल इंडिया सर्विस के अंडर सर्व कर रहा है तो उस पे ये रूल्स अप्लाई नहीं होते, यानी members of All India Service पे ये रूल्स अप्लाई नहीं होते, because members of All India Service पे जो है All India Service Conduct Rules 1954 applicable है। ठीक, नेक्स्ट, ये रूल्स एप्लीकेबल है उन एम्प्लॉयज़ पे भी या उन मेंबर्स पे भी जो सर्व कर रहे हैं उन सारी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स में जिनका पूरा का पूरा फाइनेंस गवर्नमेंट की तरफ से होता है, यानी जो एंटायरली फाइनेंस्ड है गवर्नमेंट ऑफ J&K से, तो उन पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स में जो भी एम्प्लॉयज़ है, जो भी उनके मेंबर्स है, उन पे ये रूल्स एप्लीकेबल है। लेकिन जैसे हमें पता है कि पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स में कभी कभार कॉन्ट्रैक्ट्स भी होते हैं एम्प्लॉयज़ के साथ, और पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स में उनके अपने सेट ऑफ रूल्स होते हैं, तो members of public sector undertaking जो है उनको डील किया जा सकता है फॉर एनी मिसकंडक्ट और फॉर एनी डेलिक्वेंट एक्ट जो है उनको डील किया जा सकता है एज पर दैट कॉन्ट्रैक्ट जो उनके साथ बनाया गया हो, या जो उस पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के अपने सेट ऑफ रूल्स उनके अंडर भी उस एम्प्लॉय को जो है डील किया जा सकता है जिसने कोई डिलिंक्वेंट एक्ट दिखाया होगा या जिसने कोई नेग्लिजेंसी दिखाई होगी। तो यानी कि यहाँ पे हमारे पास पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के मेंबर्स के लिए तीन ऑप्शंस बनते हैं। एक तो उन पे Conduct Rules भी अप्लाई होते हैं 1971 वाले, और उन पे जो है अपने पब्लिक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के जो सेट ऑफ रूल्स होते हैं, यानी कि उस अंडरटेकिंग के जो अपने रूल्स हैं वो भी लागू होते हैं, उनके अंडर भी डील किया जा सकता है। और अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट बना हो उस एम्प्लॉय के साथ तो उस कॉन्ट्रैक्ट के अंडर भी उसके साथ डील किया जा सकता है। ठीक, अब वो वाले गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ जिनको आपने काम करने के लिए डिप्यूट किया हो, कहाँ पे, किसी कंपनी में, किसी कॉरपोरेशन में, किसी ऑर्गेनाइजेशन में या लोकल अथॉरिटी वगैरह गवर्नमेंट की, वहाँ पे आपने उनको काम करने के लिए भेजा हो, यानी कि उनकी सर्विसेज को रखा होगा at the disposal of some company, some corporation, local body वगैरह, तो उन गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ पे भी ये रूल्स बराबर उसी तरह एप्लीकेबल है जिस तरह एक ऐसे गवर्नमेंट एम्प्लॉय पे एप्लीकेबल है जो कि गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में काम कर रहा होता है। ठीक है, तो यहाँ हमारा एक क्वेश्चन बन सकता है कि आप जी Applicability बताइए किसकी, Conduct Rules की, तो I hope आप आराम से उसका जवाब लिख सकते हैं। नेक्स्ट रूल टू जो है वो उसमें हमें कुछ डेफिनेशंस आती है, बस चार पांच डेफिनेशंस है, और उन डेफिनेशंस में सबसे इंपॉर्टेंट डेफिनेशन जो है वो है फैमिली, जिसे हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये क्वेश्चन भी आता है कि family as per Conduct Rules आप डिफाइन कीजिए। तो फैमिली क्या है? As per Conduct Rule husband और the wife किसकी है? गवर्नमेंट एम्प्लॉय की, यानी अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, अगर मेल है तो उसकी वाइफ, अगर फीमेल है तो उसका हस्बैंड, एज the case में भी। और वो वाइफ और हस्बैंड रह रहा हो किसके साथ? उस गवर्नमेंट एम्प्लॉय के साथ, उसे हम उसकी फैमिली कहेंगे। अब अगर एक ऐसा हस्बैंड है या एक ऐसी वाइफ है जो डाइवोर्स्ड है, यानी सेपरेटेड है गवर्नमेंट एम्प्लॉय से through a court order, through a decree, तो उसे हम फैमिली नहीं कह सकते। ठीक, नेक्स्ट, सन और डॉटर और स्टेप सन और step daughter of the government employee जो कि होली डिपेंडेंट हो उस पे, किस पे? गवर्नमेंट एम्प्लॉय पे। लेकिन एक ऐसा चाइल्ड, एक ऐसा स्टेप चाइल्ड जो कि किसी भी तरीके से गवर्नमेंट एम्प्लॉय पे डिपेंडेंट ना हो, उसे हम फैमिली नहीं मान सकते। ठीक, यानी सन और डॉटर और स्टेप सन और स्टेप डॉटर जो कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय पे टोटली डिपेंडेंट हो, वही बस फैमिली है गवर्नमेंट एम्प्लॉय की, यानी कि वही आते हैं फैमिली में गवर्नमेंट एम्प्लॉय की। अब अगर ऐसा कोई बच्चा हुआ, ऐसा कोई स्टेप बच्चा हुआ जो कि किसी भी तरीके से उस गवर्नमेंट एम्प्लॉय पे डिपेंडेंट नहीं है या जिसकी कस्टडी जो है गवर्नमेंट एम्प्लॉय से छीन ली गई है under any law by any order, तो वो भी जो है फैमिली में शामिल नहीं हो सकते हैं। यानी बस वो वाले बच्चे जो कि टोटली डिपेंडेंट है गवर्नमेंट एम्प्लॉय पे, उसके साथ रह रहे हो। अब वो वाले बच्चे जो डिपेंडेंट नहीं है, चाहे अपने बच्चे हो या स्टेप बच्चे हो, जो उसके साथ नहीं रह रहे हैं, उस पर टोटली डिपेंडेंट नहीं है और उसके साथ इसलिए नहीं रह रहे हैं क्योंकि उनकी कस्टडी उससे उन गवर्नमेंट एम्प्लॉय को डिप्राइव किया गया है, यानी गवर्नमेंट एम्प्लॉय से उनकी कस्टडी छीनी गई है थ्रू सम ऑर्डर, तो वो जो है गवर्नमेंट एम्प्लॉय की फैमिली में इंक्लूड नहीं होते हैं, ठीक है। और फैमिली में कौन आता है? कोई भी ऐसा पर्सन जो रिलेट हो गवर्नमेंट एम्प्लॉय से बाय ब्लड और बाय मैरिज, ठीक है, या रिलेट हो गवर्नमेंट एम्प्लॉय की वाइफ से या हस्बैंड से, मगर टोटली डिपेंड हो किस पे? गवर्नमेंट एम्प्लॉय पे, वो भी आता है गवर्नमेंट एम्प्लॉय की फैमिली के under as per Conduct Rule, ठीक है। तो तीन इसमें इन्होंने, अ, कैटेगरीज दिखाई है। Now rule three, rule three जो है ये कभी कभार क्वेश्चन भी पूछा जाता है, वहाँ पे आप प्लीज कंफ्यूज ना हो जाइएगा। तीन बेसिक चीजें जो है एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय में क्या होनी चाहिए, ठीक, एज पर रूल थ्री, तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। चलिए हम देखते हैं क्या तीन चीजें होनी चाहिए। पहला, every government employee shall at all times, यानी हर गवर्नमेंट एम्प्लॉय हर वक्त मेंटेन करना चाहिए एब्सोल्यूट इंटीग्रिटी, यानी वो ऑनेस्ट रहना चाहिए। मेंटेन डिवोशन टू ड्यूटी, यानी अपनी ड्यूटी की तरफ बाकायदगी से काम करना चाहिए, ध्यान देना चाहिए, यानी पंक्चुअल रहना चाहिए। और तीसरा, do nothing which is unbecoming of a government employee, ऐसा कुछ भी नहीं करना चाहिए जो कि एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय को जो है शोभा नहीं देता हो, ठीक है, एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय को जो है जचता नहीं हो, ठीक, जिसकी वजह से गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो है उसका नाम बदनाम हो जाए।
तो ये तीन चीज़ें maintain absolute integrity maintain devotion to duty and do nothing which is unbecoming of a government employee ये तीन बेसिक चीज़ें हैं जो कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय को जो है हमेशा हमेशा हर वक्त मेंटेन करनी पड़ती है, ठीक है? तो ये तीन चीज़ें रूल थ्री के सब रूल वन के अंडर आती है। और ये तीन चीज़ें हमेशा हमें चाहिए कि अपने वर्क प्लेस में, अपनी पर्सनल लाइफ में मेंटेन करें, तब जाके ही हम गवर्नमेंट एम्प्लॉय कहलाने के लायक होते हैं। Because एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो है वो एक ऐसे लोग, लोगों के लिए, ऐसे लोगों के लिए जो कि गवर्नमेंट सर्वेंट्स नहीं होते, यानी कि हम बोलेंगे कॉमन मासेस के लिए एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय एक एग्जाम्पल होता है, ठीक है? तो वो इस तरीके से रहना चाहिए कि वो एग्जाम्पल ही बना रहे, ठीक? नेक्स्ट रूल थ्री पार्ट टू हमें क्या कहता है? हर गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो कि सुपरवाइजरी पोजीशन में हो, यानी कि ऑफिस, ऑफिसर टाइप जो हो, ठीक है, तो उसे जो है ये ध्यान में रखना चाहिए कि वो ये हर एक चीज ट्राई करे कि उसके अंडर जितने सारे एम्प्लॉयज आते हैं उन एम्प्लॉयज की, यानी उसके उन सबॉर्डिनेट्स की क्या हो, इंटीग्रिटी जबरदस्त रहे, अच्छी रहे, वो सारे सबॉर्डिनेट्स जो है वो डिवोटेड रहे टुवर्ड्स द ड्यूटी, ठीक। ये किसको इंश्योर करना है? एक सुपरवाइजरी पोस्ट होल्ड करने वाले ऑफिशियल को, यानी कि एक ऑफिसर को ये इंश्योर करना है कि उसके अंडर काम करने वाले जितने सारे एम्प्लॉयज है वो इंटीग्रिटी मेंटेन करें, कर रहे हैं, डिवोटेड है टू ड्यूटी, ठीक है। कब तक उसको ये चीज इंश्योर करनी है? जब तक वो उसके अंडर है, ठीक है, यानी कि उसको वो सारी स्टेप्स लेनी है जिससे उसके अंडर आने वाले एम्प्लॉयज की इंटीग्रिटी और डिवोशन मेंटेन रहे, ठीक। रूल थ्री के अंडर जो है हमारा पार्ट टू का सब पार्ट टू क्या कहता है कि जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है उसको कभी भी कभी भी इस तरीके से एक्ट नहीं करना चाहिए जो कि उसकी सोच समझ से बाहर हो, ठीक है। दैट मीन्स हम यहाँ पे ऐसे कहेंगे कि उसे कभी गलत तरीके से एक्ट नहीं करना चाहिए, अनलेस कब तक, अगर उसको वैसे करने के ऑर्डर्स न मिले अपने सुपीरियर से। अब अगर उसको गलत करने के ऑर्डर मिले, गलत तरीके से चलने के ऑर्डर मिले, ठीक है, तो वो क्या करे, उसे चाहिए कि उन ऑर्डर्स को इन राइटिंग वो अपनी सुपीरियर अथॉरिटी से ले, ठीक है, इन राइटिंग अपने ऑफिसर से मांगे, हाँ जी अगर आप मुझे ये गलत स्टेप उठाने को बोल रहे हो मुझे जी राइटिंग में दे दो।
अब अगर कभी कभार ऐसा हुआ कि उस टाइम पे राइटिंग में लेना पॉसिबल नहीं है तो अगर उसने वो गलत तरीके से काम किया या गलत स्टेप उठाया या इन वायलेशन ऑफ रूल्स कुछ किया तो उसे चाहिए कि जितनी जल्दी हो सके उसके बाद वो ऑर्डर्स अपने ऑफिसर से इन राइटिंग हासिल करे। ठीक, I hope यहाँ तक आपको अच्छे से समझ आया होगा। इसी रूल के अंडर Conduct Rules में ये दिखाया गया है कि एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय की जो अपनी प्राइवेट लाइफ होती है उसमें उसका बिहेवियर कैसा होना चाहिए। ठीक, यानी कि चलो ऑफिशियल लाइफ को साइड में करके हम अपनी घरेलू जिंदगी हमारी कैसी होनी चाहिए, एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय की घरेलू जिंदगी किस तरह होनी चाहिए। तो एज पर Conduct Rules एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय को एक रीजनेबल और डिसेंसी दिखानी पड़ती है अपनी प्राइवेट लाइफ में, यानी डिसेंट स्टैंडर्ड्स रखने पड़ते हैं। जैसे मैंने इससे पहले आपको बताया कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो है वो एक एग्जाम्पल होता है कॉमन मासेस के लिए। तो टू बी एग्जाम्पल, मतलब टू बी सम एग्जाम्पल, तो आपके लिए ज़रूरी है कि आप डिसेंट और रीजनेबल रहे। ठीक, तो as per Conduct Rules rule 3 के अंडर ये भी हमें कहा गया है कि एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो है उसे मेंटेन करना चाहिए रीजनेबल और डिसेंट स्टैंडर्ड अपनी प्राइवेट लाइफ में। ठीक, जहाँ गवर्नमेंट को ये रिपोर्ट मिले कि एक Govt.servant इस तरीके से अपनी निजी जिंदगी में चल रहा है, यानी अपनी पर्सनल लाइफ, प्राइवेट लाइफ इस तरीके से गुजार रहा है जो अनबिकमिंग है एक Govt.servant का, यानी कि जो जायज़ नहीं है एक Govt.servant के लिए, मतलब कि चाहे वो अपनी बीवी या हस्बैंड के साथ अच्छा सलूक ना कर रहा हो, या अपने बच्चों की देखभाल ना कर रहा हो, या अपनी फैमिली की तरफ जो उसकी जिम्मेदारियां हैं वो अच्छे से नहीं अदा कर रहा हो, तो उस टाइम पे डिपार्टमेंटल एक्शन जो है वो ली जा सकती है उस एम्प्लॉय के खिलाफ। ठीक है, और उस एम्प्लॉय पे penalty as per rule 30 of CCA rules लगा सकते हैं। ठीक है, यानी ज़रूरी है गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए कि वो अपनी प्राइवेट लाइफ को अच्छी तरीके से मेंटेन करे, अपनी फैमिली की अच्छी देखभाल करे। रूल फोर, रूल फोर जो है बड़ा इंपॉर्टेंट रूल है, इसमें Gifts के मुतल्लिक बात की गई है। तो काफ़ी बार देखा गया है पेपर में ये क्वेश्चन आता है। गिफ्ट जो है मतलब तोहफे, एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय क्या तोहफे ले सकता है या नहीं ले सकता है? अगर ले सकता है तो क्या ले सकता है और कितना ले सकता है, ये इस रूल के अंडर हमें बताया गया है।
पहले तो कैटेगोरिकली ये कहा गया है कि कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो है गिफ्ट नहीं ले सकता है। किससे? किसी भी बंदे से अदर देन उसकी फैमिली या क्लोज फ्रेंड ठीक है? और साथ ही साथ ये भी कहा गया है कि किसी भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय की फैमिली का कोई भी मेंबर गवर्नमेंट एम्प्लॉय के बिहाफ पे कोई गिफ्ट एक्सेप्ट नहीं कर सकता है। ठीक है? गवर्नमेंट एम्प्लॉय के बिहाफ पे उसकी फैमिली का कोई भी मेंबर कोई भी गिफ्ट एक्सेप्ट नहीं कर सकता है। और ये भी कहा गया है कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो है, वो भी कोई गिफ्ट एक्सेप्ट नहीं कर सकता है except E X C E P T except अपने नियर रिलेटिव से या फ्रेंड से। और वो भी फिर उसको अगर कुछ ज़्यादा अमाउंट में हुए तो रिपोर्ट करने पड़ते हैं। अदरवाइज़ अगर हम बेसिक देखेंगे तो no government employee shall accept or permit any member of his family acting on his behalf to accept any gift. यानी कि बेसिक जो रूल हमें बताता है वो कहता है कि न तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय और ना ही इसकी फैमिली का कोई मेंबर इस गवर्नमेंट एम्प्लॉय के बिहाफ पे कोई गिफ्ट एक्सेप्ट कर सकता है। ठीक? कोई कोई भी गिफ्ट ना तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय ले सकता है और ना ही उसकी फैमिली का कोई मेंबर उस गवर्नमेंट एम्प्लॉय के बिहाफ पे गिफ्ट ले सकता है। ठीक? अब हम देखेंगे गिफ्ट क्या होता है। एक गिफ्ट जो है उसमें आती है फ्री ट्रांसपोर्ट, बोर्डिंग, लॉजिंग या कोई बाकी ऐसी सर्विस जिसमें दूसरा बंदा जो है आपकी एडवांटेज ले सकता है। ठीक? अब आप ये सब चीजें एक्सेप्ट कर सकते हैं किससे? अपने नियर रिलेटिव से, जैसे मैंने अभी बताया, या उन फ्रेंड्स से जिनके साथ गवर्नमेंट एम्प्लॉय की कोई भी ऑफिशियल डीलिंग्स नहीं है। समझ आई बात? नियर रिलेटिव और पर्सनल फ्रेंड्स जिनके साथ कोई ऑफिशियल डीलिंग्स नहीं है, उनसे कुछ हद तक आप Gifts ले सकते हैं। ठीक है? एक कैजुअल मील, एक कैजुअल लिफ्ट, यानी हल्का फुल्का सा थोड़ा सा खाना पीना या एक लिफ्ट या सोशल हॉस्पिटलिटी, इन सबको गिफ्ट में शामिल नहीं किया गया है। यानी हल्का फुल्का चाय पी ली किसी के साथ या थोड़ा सा लिफ्ट ले लिया, उसको हम, या सोशल हॉस्पिटैलिटी यानी कि जो हमारी रिवाजों के मुताबिक जो हमारी हॉस्पिटैलिटी होती है हमारी कहीं पे, तो उनको हम गिफ्ट में इंक्लूड नहीं कर सकते। लेकिन अगर एक लैविश यानी एक एक्सपेंसिव और एक जिसे हम कहेंगे महँगी महँगी हॉस्पिटलिटी आपको दिखाई जा रही है, वाजवान खिलाया जा रहा है, बड़े बड़े तोहफे लाए जा रहे हैं, या फ्रीक्वेंटली आपको जो है हॉस्पिटलिटी दिखाई जा रही है, यानी कि रोज़ बरोज़ आपको जो है कुछ Gifts दिए जा रहे हैं, आपको खिलाया जा रहा है, बड़ी बड़ी एक्सपेंसिव चीज़ें आपको दी जा रही हैं, इन सबसे एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय को दूर रहने को कहा गया है Conduct Rules के अंडर। Conduct Rules के अंडर कहा गया है कि एक लैविश और फ्रीक्वेंट हॉस्पिटैलिटी से एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय को दूर रहना चाहिए। उसे चाहिए कि वो इन चीज़ों को अवॉइड करे, because इनको जो है अगर आपने लेना स्टार्ट किया तो ये हो सकती है काउंट एज गिफ्ट। ठीक है। अब जैसे हमारी फंक्शंस होती है, वेडिंग हुई या एनिवर्सरीज रही या फ्यूनरल्स रहे या रिलीजियस फंक्शंस रहे, जहाँ पे गिफ्ट देना जो है वो रिवाज है, सोशल प्रैक्टिस के हिसाब से या रिलीजियस प्रैक्टिस के हिसाब से गिफ्ट लेना उन लोगों से जो कि उस वेडिंग में आए हो, एनिवर्सरी में आए हो, फ्यूनरल में आए हो, उन लोगों से गिफ्ट लेना रिवाज है। ठीक है। तो उस टाइम पे गवर्नमेंट सर्वेंट जो है अपने नियर रिलेटिव से गिफ्ट ले सकता है। मैं दोहरा रही हूँ, नियर रिलेटिव से गिफ्ट ले सकता है, लेकिन अगर उन Gifts का वैल्यू एक लिमिट से ज्यादा हुआ तो उसे वो गिफ्ट जो है रिपोर्ट करने हैं गवर्नमेंट को, उसे गवर्नमेंट को ये रिपोर्ट देना है, यानी अपने डिपार्टमेंट में ये रिपोर्ट करना है कि हाँ जी मैंने ये गिफ्ट जो है लिए। अब क्या लिमिट रखी गई है? 500 in case of class 1 और क्लास 2 पोस्ट, 250 in case of class third post employ, ठीक है, यानी कि वो एम्प्लॉय जिसने थर्ड, क्लास थर्ड की कोई पोस्ट होल्ड की हो, और 100 रुपए in case of class fourth employ. ठीक, ये जो एक्चुअली 500, यानी कि अगर आपने 500 से ज़्यादा लिया और आप क्लास 1 या क्लास 2 की पोस्ट होल्ड कर रहे हैं, आपको वो गिफ्ट जो है आपको चाहे आपने कैश में लिया हो, काइंड में लिया हो, आपको रिपोर्ट करना है गवर्नमेंट को। लेकिन अब आप कहेंगे ये जी काफ़ी मीगर अमाउंट है, फिर तो हमें इससे ज़्यादा तो हम आजकल तो जैसे चल ही रहा है मीट का मसला, तो इससे ज़्यादा तो मीट का एक केजी आ जाता है, तो अगर क्लास फोर्थ के एम्प्लॉय को देखेंगे तो साग का एक केजी तो इससे ज़्यादा आ जाता है, तो क्या हम रिपोर्ट करेंगे। लेकिन ये रेट्स जो है आज तक रिवाइज नहीं हुई है, ऑल्दो जो हमारे सेंटर के Conduct Rules है उसमें रिवीजन हुआ है, अच्छी खासी रेट्स इस टाइम उसमें जो है चढ़ाई गई है, उसमें चेंजेस आई है इन लिमिट्स में, लेकिन जो हमारी जम्मू एंड कश्मीर की अभी तक रूलिंग्स है, Conduct Rule है, उसमें अभी चेंजेस नहीं हुई है, तो हमारी सेट लिमिट अभी तक यही है। ठीक है, तो ये लिमिट किस टाइम पे थी? अगर आपने अपने नियर रिलेटिव से गिफ्ट लिए at the time of wedding, anniversary, funeral और रिलीजियस फंक्शंस। ठीक, अब इन्हीं ओकेजन्स पे अगर आपने Gifts लिए किससे? किसी और बंदे से, वो परमिसिबल नहीं है, ठीक है। लेकिन उन फ्रेंड्स से आप गिफ्ट ले सकते हैं जो आपके पर्सनल फ्रेंड्स है और उनके साथ आपकी कोई भी ऑफिशियल डीलिंग्स नहीं है। फ्रेंड्स तो आपकी ऑफिशियल डीलिंग्स वाले भी हो सकते हैं ना, लेकिन यहाँ पे हम बोल रहे हैं वो फ्रेंड्स जो पर्सनल है और कोई भी ऑफिशियल डीलिंग्स नहीं है, उनसे आप इन ओकेजन्स पे, जैसे एनिवर्सरी हुआ, मैरिज वगैरह हुआ, Gifts ले सकते हैं, लेकिन आपको फिर से उन Gifts को रिपोर्ट करना है गवर्नमेंट को अगर उनका वैल्यू 250 से ज़्यादा हुआ in case of class one, class two post holded by an employee, और 150 in case of class third post और 100 in case of class fourth, ठीक है। यानी अगर इनसे ज़्यादा लिमिट हुई उस गिफ्ट की जो कि आपने अपने एक फ्रेंड से लिया जिसकी आपके साथ कोई ऑफिशियल डीलिंग नहीं है, तो आपको रिपोर्ट करना है गवर्नमेंट को। ये लिमिट भी अभी तक रिवाइज नहीं हुई है। अब अगर कोई और केस हुआ, जैसे अब आपका नियर रिलेटिव भी नहीं है, आपका पर्सनल फ्रेंड भी नहीं है विद नो ऑफिशियल डीलिंग्स, कोई और बंदा हुआ, ठीक है, आपका पड़ोसी हुआ, ऑफिशियल डीलिंग्स वाला हुआ, तो तब क्या करेंगे आप? अब तो बुला लिया उसको उस फंक्शन पे, गिफ्ट तो लेना है इन कन्फर्मिटी ऑफ रिलीजियस हमारी प्रैक्टिसेस और सोशल प्रैक्टिसेस, तो क्या करेंगे आप? अगर उन Gifts का वैल्यू सेवेंटी फाइव रुपीज से ज़्यादा हुआ in case holding class one और क्लास सेकंड पोस्ट, तो आपको वो गिफ्ट रिपोर्ट करना है गवर्नमेंट को डायरेक्टली। और in case of class third और फोर्थ पोस्ट वाले ऑफिशियल्स, अगर उन्होंने गिफ्ट लिया किससे, other than near near relative और पर्सनल फ्रेंड, तो आपको, आपने अगर पच्चीस रुपए से ज़्यादा गिफ्ट लिया तो आपको वो जो है रिपोर्ट करना है। ये किस लिए है? अगर आप गिफ्ट ले रहे हैं किससे, एक बंदे से जो कि ना तो आपका नियर रिलेटिव है और ना ही आपका पर्सनल फ्रेंड है विद नो ऑफिशियल डीलिंग्स, तो उस टाइम पे अगर आपने किसी और बंदे से गिफ्ट लिया at times of these occasion जो मैंने मेंशन किए, और उसकी लिमिट किससे ज़्यादा हुई, 75 और 25 से ज़्यादा हुई इन रेस्पेक्टिव क्लासेस, तो आपको उसे जो है गवर्नमेंट को रिपोर्ट करना है। ये लिमिट्स भी अभी तक रिवाइज नहीं हुई है। Now rule five, rule five जो है वो है public demonstrations in the honour of government employee, यानी गवर्नमेंट एम्प्लॉय के इज्जत अफजाई के लिए पब्लिक डिमॉन्स्ट्रेशंस करना किस हद तक एलो है या टोटली एलो नहीं है, या किस हद तक एलो नहीं है, ठीक है।
कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय न तो कोई कॉम्प्लीमेंट्री और ना ही कोई वैलिडिक्टरी एड्रेस ले सकता है, ठीक है? यानी कि किसी भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय के हक में कोई भी कॉम्प्लीमेंट्री या वैलिडिक्टरी हम स्पीच वगैरह एड्रेस नहीं कर सकते हैं और वो भी ये चीज़ एक्सेप्ट नहीं कर सकता है। और कोई कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय कोई भी टेस्टिमोनियल एक्सेप्ट नहीं कर सकता है, कोई भी मीटिंग जो कि उसके ऑनर में रखी गई हो या एंटरटेनमेंट उसके ऑनर में रखा गया हो अटेंड नहीं कर सकता और ना ही बाकी कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ अटेंड कर सकते हैं वो मीटिंग या एंटरटेनमेंट या वैलिडिक्टरी स्पीच या कॉम्प्लीमेंट्री स्पीच जो कि किसी और एम्प्लॉय के ऑनर में रखी गई हो। That means no functions of honour. हम ऑनर करने के लिए, इज्जत अफजाई देने के लिए किसी गवर्नमेंट एम्प्लॉय की हम कोई भी फंक्शन, एंटरटेनमेंट वगैरह नहीं कर सकते हैं except with the previous sanction of government. ठीक है, अगर गवर्नमेंट ने हमें सैंक्शन दे दी, हाँ जी अब करो, तो तभी हम कर सकते हैं। ठीक, और तभी एक एम्प्लॉय जो है जिसकी हम ऑनर में ये कर रहे हैं वो उसमें शिरकत कर सकता है। यानी एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय तब तक किसी भी उसकी जो ऑनरेरी एक एड्रेस रखा गया हो उसके लिए या एक ऑनरेरी एंटरटेनमेंट रखा गया हो या मीटिंग रखी गई हो, उसमें वो शिरकत नहीं कर सकता है जब तक ना उसके पास गवर्नमेंट की प्रेयर अप्रूवल या प्रेयर सैंक्शन हो। ठीक है, लेकिन ये रूल अब कहाँ पे अप्लाई नहीं होता है, जहाँ पे एक फेयरवेल रखी गई हो एक ऐसे एम्प्लॉय के लिए जो रिटायर हो रहा है, उसके उस ऑनर में कि ये जी अच्छे तरीके से सर्विस से रिटायर हो रहा है। जैसे आपको पता है at the time of retirement हम फेयरवेल फंक्शंस रखते हैं, वो क्यों रखते हैं? वो हम उस रिटायरिंग ऑफिशियल के ऑनर में रखते हैं, तो वो परमिटेड है, वो हम कर सकते हैं। उसके बगैर अगर आपका कोई प्रेसिडेंट बन गया, आपका जी कोई फला पॉलिटिकल उसका कुछ दबाव है वगैरह वगैरह, तो उस वजह से आप उसके ऑनर में बड़ी बड़ी पार्टीज रखेंगे, उसे Gifts देंगे, वो सब चीज़ें जो है आप नहीं कर सकते और ना ही वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय होने दे सकता है अनलेस जो है आपके पास प्रेयर सैंक्शन हो गवर्नमेंट की। ठीक है, और चलिए हमने देखा कि फेयरवेल एक रिटायरिंग ऑफिशियल को परमिसिबल है, प्लस अब अगर एक ऐसा ऑफिशियल है जिसने एक सर्विस छोड़ दी गवर्नमेंट की, चाहे वो और वो कोई और सर्विस ज्वाइन कर रहा है, यानी वो एक सर्विस छोड़ के दूसरी सर्विस में ट्रांसफ़र हो रहा है, तो उसके ऑनर में भी आप उसे अगर छोटी मोटी एक पार्टी, एक फेयरवेल अरेंज करते हैं, वो भी परमिसिबल है। ठीक है, यानी फेयरवेल टू रिटायरिंग एम्प्लॉय और farewell to an employee who has been transferred from one service to another by quitting the earlier one ठीक है? जिसने एक सर्विस छोड़ के दूसरी सर्विस ज्वाइन कर ली तो उसको उस टाइम पे आप एक ऑनरेरी फेयरवेल दे सकते हैं और at the time of retirement एक एम्प्लॉय की आप उससे भी एक ऑनरेरी जो है फेयरवेल दे सकते हैं, ठीक है? और कहाँ पे एप्लीकेबल है? अब एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए कि वो शिरकत करे या उसके ऑनर में कुछ फेयरवेल वगैरह, कुछ फ़ंक्शन वगैरह होने दिया जाए मतलब वो ये फ़ंक्शन अपने ऑनर में अटेंड करे या बाकी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ वो फ़ंक्शन वो शो अटेंड करे, कहाँ पे परमिसिबल है? जहाँ पे छोटा मोटा एक अरेंजमेंट किया गया हो इनएक्सपेंसिव अरेंजमेंट किया गया हो पब्लिक बॉडीज और इंस्टीट्यूशंस की तरफ़ से, ठीक है? आज के लेक्चर में इतना ही, इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में बाकी रूलिंग्स पढ़ेंगे। Thank you.